जैसा कि मैंने बतलाया, अगर वो पैटर्न फॉलो करेंगे तो हम वन लाख के बाद के भी नंबर्स पे आ जाएंगे। वन लाख के बाद में टेन लैक्स, टेन लैक्स के बाद में crore. So see what these numbers are. If we add one more to the greatest six digit number, six digit number greatest वाले में नाइन नाइन ऐसे आएगा और उसके अंदर वन ऐड कर दें, then we get the smallest seven digit number, it is called ten lakh. मतलब इसके अंदर सात डिजिट्स हैं, तो सबसे पहले तो आपको वन लिखना है और सात डिजिट के लिए छह जीरोस लगाने पड़ेंगे। तो यहाँ पे एक, दो, तीन, चार, पांच और ये छह, this will become ten lakh. Write down the greatest six digit number and the smallest seven digit number. Smallest seven digit number तो ये हो गया और six digit number greatest number ये हो जाएगा nine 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 nine, ये हो गया छह बार नाइन। और इसमें जैसे ही हमने प्लस वन किया तो हमारे पास में सात डिजिट का सबसे छोटा नंबर one zero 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 zero, तो ये सात डिजिट का नंबर आ जाएगा। अब इसके बाद में अगर ये सात डिजिट का नंबर है तो ग्रेटेस्ट नंबर क्या होगा सात डिजिट का, वो होगा nine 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 nine. और इसमें अगर फिर से वन ऐड कर दें, so see write the greatest seven digit number, तो nine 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 कितने हो गए सात, ठीक है। और इसमें भी अगर हम प्लस वन ऐड कर दें, अब ये आठ डिजिट का सबसे छोटा नंबर हो जाएगा। So here write the greatest seven digit number and the smallest eight digit number. तो एट डिजिट नंबर इसमें वन लिखेंगे और फिर उसके बाद में सात जीरोस लगाएंगे, एक दो तीन चार पांच छह सात। तो अब ये आठ डिजिट का सबसे छोटा नंबर हो गया। So we will get the smallest eight digit number, this is called one crore. अब हम एक पैटर्न को देखेंगे और फिर इसको कंप्लीट करेंगे। Complete the pattern. Nine plus one ये टेन होता है, नाइन्टी नाइन प्लस वन ये हंड्रेड होता है। तो ये सब चीज़ें हमने ऑलरेडी देखी हुई है कि टू डिजिट के नंबर में अगर वन ऐड करते हैं तो थ्री डिजिट का सबसे छोटा नंबर आता है। यहाँ पे नाइन नाइन्टी नाइन प्लस वन ये फोर डिजिट का सबसे छोटा नंबर मतलब एक हजार आएगा, one thousand. Then Nine thousand nine hundred ninety nine plus one, ये पाँच डिजिट का सबसे छोटा नंबर हो जाएगा। So this will be ten thousand. Then ninety nine thousand nine hundred and ninety nine, इसमें अगर वन ऐड करेंगे तो हमको छह डिजिट का सबसे छोटा नंबर मिलेगा zero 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 zero. फिर अगर छह डिजिट के ग्रेटेस्ट नंबर में हम वन ऐड करेंगे तो सात डिजिट का सबसे छोटा नंबर हमें मिलेगा। तो this is one zero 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 and zero. So we can see this and we can complete the pattern in this way. ऐसे ही यहाँ पे अगर सात डिजिट का नंबर ग्रेटेस्ट वाला, उसमें अगर वन ऐड करेंगे तो आठ डिजिट का सबसे छोटा नंबर हमें मिल जाएगा। अब हम यहाँ पे कुछ लार्जर नंबर्स देखेंगे और आपको ये चीज थोड़ी याद रखनी चाहिए क्योंकि हम धीरे से इंटरनेशनल सिस्टम इसके अंदर आने वाले हैं। तो आपको याद रखना है कि 100, 100 के अंदर कितने 10 होंगे, तो अगर 10 को 10 से मल्टीप्लाई करें तो 100 आता है। तो how many tens this is having? 10 tens. 1000, 1000 के अंदर अगर देखें कितने हंड्रेड्स होते हैं, तो हमने देखा था 10 इंटू 100 वाज 1000। तो इसके अंदर 10 हंड्रेड्स होते हैं 1000 के अंदर, क्योंकि 10 को जब एक 100 से मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास में 1000 आता है। अब इसमें अगर जैसे 10 इंटू 100 तो दिस इज बिकमिंग 1000। इसी चीज को हम यूँ भी लिख सकते हैं, ये 10 इसको 100 को, जैसे हमने यहाँ पे लिखा था दिस इज 10 टाइम्स 10, 10 टेंस आ रहे थे। तो यहाँ पे अगर हम इसको 10 इंटू 100 को 10 टेंस लिखा था, 10 टेंस, अगर इसमें से इनको हम साथ में ले लें तो 10 इंटू 10 मतलब कितना हो गया 100, और 100 टाइम्स 10 तो this will become 100 tens, means this is 100 times tens.
फिर one lakh, one lakh it was hundred into one thousand. क्यों? क्योंकि हमने देखा था ये छह डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर है वन लाख, तो छह डिजिट्स मतलब ये वन लिखा और फिर एक दो तीन चार पांच, पांच जीरोस हैं, तो छह डिजिट का ये स्मॉलेस्ट नंबर है। तो इसको हंड्रेड टाइम्स, क्योंकि इसको लिख सकते हैं हाँ हंड्रेड इंटू वन थाउजेंड, तो कितने वन थाउजेंड हैं इसमें, हंड्रेड वन थाउजेंड है, तो इसको लिख सकते हैं हम हंड्रेड थाउजेंड्स। और इसी को अगर हम यूं लिख दें वन थाउजेंड इंटू हंड्रेड, अगर ऐसा लिख दें तो इसमें हंड्रेड एक हजार हंड्रेड इसके अंदर आ रहे हैं। Means this can be written as one thousand hundreds. फिर one crore, one crore means this is hundred into this is one crore was having eight digit smallest number. Eight digit smallest number, इसमें से अगर इसको हंड्रेड इंटू यहां पे वन लाख लिखें तो देखिए आठ डिजिट इसमें हो जाएंगे, one two three four five six seven और एक वन, तो आठ डिजिट का नंबर होता है one crore. So this can be written as hundred into one lakh means this will be hundred lakhs. और इसी को अगर थाउजेंड्स के अंदर लिखना हो कि कितने थाउजेंड्स होंगे, तो इसको हम अगर लिख दें one zero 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 और फिर उसके बाद में मतलब चार जीरोस तो ये हो गए, इसके बाद में इंटू वन थाउजेंड अगर लिख लें, देखिए टोटल आठ डिजिट का नंबर बनता है। तो this can be written as ten thousand into one thousand. तो कितने वन थाउजेंड आ रहे हैं इसमें, दस हजार वन थाउजेंड आ रहे हैं। Means this can be written as ten thousand thousands.
So these numbers can be expressed in terms of other numbers also, other larger numbers also. Let us see what is 10 minus 1. 10 minus 1 is 9. What is 100 minus 1? So this is 99. मतलब जैसा हमने पहले किया था उसका उल्टा चल रहा है। हमने पहले प्लस वन किया था, अब यहाँ पे माइनस वन कर रहे हैं। What will be ten thousand minus one? तो टेन थाउजेंड में से अगर वन छोट वो करें तो this is nine thousand nine hundred ninety nine. What is 1 lakh minus 1? So this will be 9, 9, 9, 9 and 9, means 99,999. What is this 1 crore minus 1? Means this is having 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 digits, 1 crore minus 1. तो जब 8 डिजिट के नंबर में से 1 सब्ट्रैक्ट करेंगे तो हमारे पास में 7 डिजिट का सबसे बड़ा नंबर आएगा। So that will be 9, 9, 9, 9, 9, 9 and 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 digit का सबसे बड़ा नंबर।